नमस्कार। आपके अपने channel lucky decision Panna home network में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ Kadir. Panna home network lucky decision लगातार आपसे अपील करता आ रहा है। कोरोना संक्रमण संक्रमण को ध्यान में रखते हुए सावधानियाँ ज़रूर बरतें। मास्क ज़रूर लगाएँ, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। अनावश्यक घरों से न निकले, लॉकडाउन का पालन करें। शासन द्वारा दिए जा रहे निर्देश, जो दिशा निर्देश हैं, आपके ही हित के लिए है। सावधानियाँ बरत के हम कोरोना को हरा सकते हैं। खबरों की शुरुआत करते हैं संक्रमण को लेकर। नहीं थम रहा संक्रमण की रफ्तार, आज मिले एक सौ पंचानवे नए मामले। बढ़ते एक्टिव मामलों से प्रबंधन परेशान, सिंहपुर में एक की मौत। अधिकांश का घर पर ही रहना, रहकर किया जा रहा उपचार। ज़िले में कोरोना की रफ्तार पर ब्रेक लगता नहीं दिख रहा है। संक्रमण से लगातार मौतें भी हो रही हैं, लेकिन अधिकांश मामले में मौत ज़िले के बाहर होने के कारण सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज नहीं हो रही है। वहीं कोरोना संक्रमण रैपिड टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद भी सांस लेने में परेशानी और ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण लोग जान गंवा रहे हैं, जिसका भी कोई रिकॉर्ड नहीं लिया गया, लिया जाता है। ज़िले में हालात बेकाबू हो गए हैं। जिला प्रशासन द्वारा 15 अप्रैल से 22 अप्रैल तक कोरोना कर्फ्यू लगाया गया है ताकि संक्रमण की चेन को ब्रेक किया जाए। लेकिन हेल्थ बुलेटिन में आने वाले मामले बताते हैं कि अभी संक्रमण की रफ्तार को कम करने में और समय लगेगा। गौरतलब है कि गुरुवार को ज़िले में जहाँ एक नए मामले सामने आए थे, वहीं शुक्रवार को नए मामलों की संख्या में और इजाफा हुआ है। शुक्रवार को जारी हेल्थ बुलेटिन में एक सौ पंचानवे नए मामले सामने आए हैं, जिससे लोगों में खासी दहशत देखी जा रही है। संक्रमण के बढ़ते मामलों से डर, लोग डरे हुए हैं। अधिकांश लोगों ने शासन की पाबंदियों के पूर्व से ही खुद को घर में कैद कैद कर लिया है। कोरोना की दूसरी लहर में कई लोगों की असमय मौत की खबरों खबरों ने लोगों में डर पैदा कर दिया है। यही कारण है कि आज कोरोना कर्फ्यू के दौरान पूरे शहर में सन्नाटा पसरा रहा। अधिकांश दुकानदारों ने छूट के बाद भी अपनी दुकानें बंद रखी। लोगों का कहना है कि जान है, जान से ज़्यादा कुछ नहीं होता। आज जारी हेल्थ बुलेटिन के अनुसार ज़िले में आज दो सौ संतानवे जाँच रिपोर्ट प्राप्त हुई, जिनमें से एक सौ पंचानवे रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसी के साथ ही ज़िले में कुल कोरोना मामले बढ़कर बाईस सौ सत्ताईस हो गए हैं। वहीं सिंहपुर निवासी इकतालीस वर्षीय युवक की मौत की भी पुष्टि पुष्टि की है। आज शहर में 132 नए मरीज़ मिले हैं। इसी क्रम में अजयगढ़ में नौ, देवेंद्र नगर में छत्तीस, अमानगंज में सात, पवई में सात, शाहनगर में चार कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए हैं। पत्रकार सतीश जायसवाल का दुखद निधन। शहर के जाने माने पत्रकार सतीश जायसवाल का आज दोपहर लगभग 12 बजे दुखद निधन हो गया। बताया जाता है कि सतीश को सांस लेने में परेशानी हो रही थी और ऑक्सीजन लेवल भी लगातार कम हो रहा था। कुछ दिनों पूर्व उन्होंने कोरोना की जांच भी कराई थी, लेकिन परिणाम नेगेटिव आए।
इसके बाद भी हालत में कोई सुधार नहीं हुआ। 45 वर्षीय सतीश जायसवाल को जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया, जहाँ आज उनका निधन हो गया। वे वृद्ध मां के इकलौते पुत्र थे। श्री जायसवाल के दो मासूम पुत्री भी है। आज समय श्री जायसवाल की हुई मौत से परिवार में दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। श्री जायसवाल के निधन की जैसे ही शहरवासियों को जानकारी प्राप्त हुई, पूरे शहर में शोक की लहर व्याप्त हो गई। पत्रकारों सहित ज़िले के गणमान्य नागरिकों ने उनके निधन पर शोक संवेदनाएँ व्यक्त की और परिवार को इस दुख सहने की कामना की। साथ ही पत्रकारों द्वारा प्रशासन से परिवार के भरण पोषण हेतु मुआवजे की मांग भी की जा रही है। 22 अप्रैल तक बंद रहेगा टाइगर रिजर्व पन्ना ज़िले में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए पन्ना टाइगर रिजर्व पन्ना के फील्ड डायरेक्टर उत्तम कुमार शर्मा ने पर्यटन गतिविधियों को 22 अप्रैल तक के लिए स्थगित कर दिया है। ज़िले में 15 अप्रैल से 22 अप्रैल तक कोरोना कर्फ्यू लगाया गया है। ज़िले में पर्यटन संबंधी गतिविधियों को छूट नहीं दी गई है। क्राइसिस मैनेजमेंट बैठक के बाद पन्ना टाइगर रिजर्व पन्ना के फील्ड डायरेक्टर उत्तम कुमार शर्मा ने आगामी 22 अप्रैल तक पन्ना टाइगर रिजर्व पन्ना में पर्यटन गतिविधियों को बंद करने का फैसला किया है। लॉकडाउन में घूमने वालों पर की गई कार्रवाई, लॉकडाउन के दौरान पाई गई दुकानों पर की गई चालानी कार्रवाई। ज़िले भर में लॉकडाउन का पालन करवाने सड़क पर उतरे पुलिसकर्मी। कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन द्वारा 22 अप्रैल तक संपूर्ण ज़िले में पूर्णतः लॉकडाउन लगाया गया है। लॉकडाउन के दौरान आवश्यक वस्तुओं के लिए केवल होम डिलीवरी की सुविधा दी गई है, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोग लापरवाही करने में करने में लगे हुए हैं, जिसको देखते हुए नगरपालिका व पुलिस की विभिन्न टीमें लगातार नगर का निरीक्षण करते हुए देखी गईं। लॉकडाउन के दौरान कुछ दुकानें खुली पाई गईं, जिस पर चालानी कार्रवाई करते हुए समझाइश दी गई और कहा गया कि आगे यदि ऐसा होता है तो दुकानें सील कर कार्रवाई की जाएगी। वहीं कुछ लोग बिना मास्क के बिना वजह घूम रहे थे, जिन्हें पकड़कर चालानी कार्रवाई की गई। इस दौरान नगरपालिका व पुलिस टीम ने कहा कि ज़िले में कोरोना का संक्रमण अत्यधिक है, जिसको देखते हुए लोगों, लोग घरों में ही रहें। आवश्यक कार्य होने पर ही घरों से बाहर निकले। यदि कोई बिना कारण के घरों से बाहर निकलता है तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। ज़िले में लॉकडाउन चलते सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। शहर की दुकानें पूरी तरह बंद हैं। वहीं लोग अपने घरों में ही रहकर लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं। ज़िले में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। एक दिन में डेढ़ सौ से अधिक मामले सामने आ रहे हैं, जो बेहद ही चिंता का विषय है। लोगों को जागरूक का परिचय देते हुए जिला प्रशासन का सहयोग करना चाहिए और बिना वजह घरों से ना निकलें, जिससे कोरोना महामारी पर नियंत्रण किया जा सके। पन्ना एसडीएम शाहनगर एसडीएम की हुई पन्ना एसडीएम व शाहनगर एसडीएम की हुई पदस्थापना। सत्यनारायण दर्रो को पन्ना व भारती देवी मिश्रा को शाहनगर एसडीएम बनाया।
कोरोना का संक्रमण शासकीय कार्यालयों में भी देखने को मिल रहा है, जहाँ पर पदस्थ अधिकारी व कर्मचारी संक्रमित निकल रहे हैं। स्थिति तो यह है कि एसडीएम सहित तहसीलदार व नायब तहसीलदार भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जिससे प्रशासनिक गतिविधियाँ भी प्रभावी हो रही हैं। इसी को देखते हुए पूर्व में शासन द्वारा दो अधिकारियों को पन्ना ज़िले में स्थानांतरित किया गया था। इन अधिकारियों की पदस्थापना के बाद अपर कलेक्टर द्वारा इन्हें पन्ना व शाहनगर अनुभाग में पदस्थ किया है। जारी आदेश में सत्यनारायण दर्रो डिप्टी कलेक्टर को पन्ना एसडीएम बनाया गया है। तो वहीं श्रीमती भारती देवी मिश्रा डिप्टी कलेक्टर को शाहनगर एसडीएम के तौर पर पदस्थ किया है। जिले वासियों को नहीं मिलेगी सोनोग्राफी जाँच की सुविधा। सिविल सर्जन सह मुख्य अस्पताल अधीक्षक पन्ना ने बताया कि जिला चिकित्सालय पन्ना में संचालित सोनोग्राफी केंद्र में डॉक्टर पुष्पराज बागरी सो, सोनोलॉजिस्ट कोरोना से संक्रमित होने की वजह से सोनोग्राफी की सुविधा स्थगित की जाती है। उन्होंने जन सामान्य को सूचित किया है कि जब डॉक्टर स्वस्थ हो जाएँगे तो पुनः सुविधाएँ दी जाएँगी। जिला आपदा प्रबंधन की प्रबंधन समिति की बैठक संपन्न। ज़िले में कोरोना उपचार संबंधी दवाओं एवं उपकरणों की कमी नहीं होने देंगे, सांसद ने कहा। क्षेत्रीय सांसद बी डी शर्मा अल्प प्रवास पर पन्ना आए। यहाँ उन्होंने जिला आपदा प्रबंधन समिति की अध्यक्षता करते हुए कहा कि शासन स्तर से कोरोना उपचार संबंधी दवाओं एवं उपकरणों की कमी नहीं होने देंगे। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए लोगों में जागरूकता की आवश्यकता है। जागरूकता के लिए विभिन्न समुदायों के लोग, लोगों, धर्म से जुड़े धर्म गुरुओं समाज सेवियों, संगठनों के सहयोग से जागरूकता का कार्य किया जाए, जिससे लोग संक्रमित न हो। उन्होंने ज़िले में कोरोना नियंत्रण एवं उपचार के लिए की गई व्यवस्थाओं की जानकारी ली। बैठक में बताया गया कि जिला कोविड हेल्थ केयर सेंटर में 30 आइसोलेशन, आइसोलेटेड बहत्तर ऑक्सीजन एवं गहन चिकित्सा इकाई में 10 बेड उपलब्ध हैं। इसके अलावा निजी क्षेत्र में मदर टेरेसा हॉस्पिटल में ऑक्सीजन युक्त 30 बेड तथा एनएमडीसी हॉस्पिटल में 20 आइसोलेटेड बेड की व्यवस्था है। ज़िले में मरीजों को कोविड केयर हेल्थ सेंटर के अलावा होम आइसोलेट करने की व्यवस्था है। होम आइसोलेट रोगियों से कोविड कमांड सेंटर के माध्यम से कम से कम दिन में दो बार टेलीफोन से संपर्क स्थापित कर स्वास्थ्य की जानकारी ली जाती है। यदि उसे दवाओं की आवश्यकता होती है तो एंबुलेंस के माध्यम से आवश्यक दवाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं।